Medical Dost चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मुफ़्त में मिल सके। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। आज हम RaceBaseJ Sachet का फुल रिव्यू करेंगे। अगर इस RaceBaseJ Sachet के बारे में टोटल जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं बिना टाइम गंवाए। जैसे कि सामने आपको ये वाइट कलर का सचेट यानी कि एक पाउच दिख रहा है जो कि RaceBaseJ Sachet है और इसके कंपनी पे गौर किया जाए, देखिए Salute Bestochem फार्मा का है और बहुत ही Salute Bestochem फार्मा बहुत ही अच्छी कंपनी है और इसके ड्रग हमें इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पे आसानी से और अवेलेबल मिल जाता है। और इसके प्राइस पे नज़र डालें तो देखिए तैंतीस रुपये पंचानवे पैसे का आपको एक सचेट मिलेगा। और इसके कंपोजिशन पे भी नज़र डाल लेते हैं। देखिए each gram one gram sachet contents यानी कि एक ग्राम के ये सचेट है। इसमें Racecadotril पंद्रह एम जी डाला गया है। और देखिए Saccharomyces इसमें दो सौ बयासी दशमलव पाँच एम जी डाला गया है और एलिमेंट जिंक दिया हुआ है सात दशमलव पाँच एम जी। और इस पर कंपनी द्वारा वार्निंग है, उस पर भी गौर कर लेते हैं। देखिए शेड्यूल एच ड्रग के अंतर्गत आता है, इसे आप बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और चलिए इसके यूज़ के बारे में जानते हैं। देखिए ये सचेट बैक एंटी डायरियल इन्फेक्शन में यूज़ किया जाता है, यानी कि अगर जैसे कि आपके बच्चे को दस्त हो रहा है, आप कोई एंटी डायरियल सिरप दे रहे हैं, बट उसके दो तीन चार खुराक देने के बाद भी आपके बच्चे का दस्त नहीं कम हो रहा है, यानी कि आपके बच्चे का दस्त और ज़्यादा बढ़ता ही जा रहा है, यानी कि दिन भर में दस बार पंद्रह बार, यानी कि तीव्र वो दस्त कर रहा है, लगातार पानी की तरह दस्त करते ही जा रहा है, तो उन कंडीशन में इसे डॉक्टर लोग प्रिस्क्राइब करते हैं RaceBaseJ Sachet को। और देखिए ये RaceBaseJ Sachet बहुत ही बेस्ट सचेट है। मार्केट में और भी सचेट आते होंगे, जैसे कि प्रीबायोटिक या प्रोबायोटिक जो सचेट आते हैं, उनसे कई गुना ये बेटर काम करता है और उनसे कई गुना अच्छा हमें रिस्पांस मिलता है इस RaceBaseJ Sachet के यूज़ यूज़ करने पे। देखिए, कई बार क्या होता है कि जब हमारे बच्चों को दस्त वगैरह होता है तो फ़ौरन हम डॉक्टर के पास जाते हैं, वो हमें कोई एंटी डायरियल ड्रग दे देता है, बट उसे हम लेके आते हैं और दो चार खुराक पिलाने के बाद भी बच्चे का दस्त यानी कि कंट्रोल नहीं होता। दिन भर में आठ बार, दस बार या पंद्रह बार पानी की तरह ही दस्त करता ही जा रहा है। तो फिर दोबारा जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो हमें ये RaceBaseJ Sachet प्रिस्क्राइब करता है। और देखिए, इसके एक या दो तीन खुराक में ही आपके बच्चे को रिस्पांस नज़र आने लगेगा और आपके बच्चे की जो दस्त है बिल्कुल धीरे धीरे करके कम होने लगी। ये देखिए, ये बच्चों की आंत को जो ये किस तरह काम करता है बच्चों के पेट में, ये RaceBaseJ Sachet ये बच्चों की आंत को मजबूत बनाता है। और इसमें देखिए Saccharomyces जो डाला गया बच्चों की आंत को मजबूत बनाता है और जो भी बच्चा खाता पीता है उसे अच्छी तरह से डाइजेशन करता है और अच्छी तरह से पचाता है। देखिए, बच्चों की जब एंटी डायरियल इन्फेक्शन होता है तो उन कंडीशन में आ, पेट में जो आंतों में छोटी आंतें हों या बड़ी आंतें हों, उसमें दो तरह की बैक्टीरिया होती हैं खाना को पचाने के लिए, एक बैड बैक्टीरिया और एक गुड बैक्टीरिया। तो उस वक्त जब बच्चों के एंटी डायरियल इन्फेक्शन होता है तो उन कंडीशन में बैड बैक्टीरिया ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं, जो कि बच्चों के खाने को डाइजेशन नहीं कराते और डायरेक्टली वो पतला दस्त बना के निकालने लगते हैं। तो इसमें जो ये Saccharomyces इसमें है RaceBaseJ में, ये बैड बैक्टीरिया को किल करता है और साथ में ही गुड बैक्टीरिया को ज़्यादा वृद्धि करता है, ताकि बच्चों के जो आंतों में इन्फेक्शन हो गया हो वो दूर हो जाए और बच्चे के बच्चों के खाने ईज़िली पच जाएं। तो इस RaceBaseJ Sachet का एंटी डायरियल में बहुत ही ज़्यादा एक्सलेंट रोल है और डॉक्टर लोगों का ये नंबर वन ब्रांड है और इस पर डॉक्टर लोग बहुत ही ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। यानी कि इसको देना है तो मतलब कि अगर एंटी डायरियल आप सिरप दे रहे हैं, दो चार खुराक पिलाने के बाद भी आपका बच्चा दस बार पंद्रह बार दस्त कर रहा है, तो उन कंडीशन में आप डॉक्टर की सलाह से इस सचेट का यूज़ कर सकते हैं अपने बच्चों के ऊपर। और इसके दो से तीन सचेट देने पे ही बच्चों के दस्त जो है बिल्कुल कम हो जाते हैं। जो जो दस बार पंद्रह बार बच्चा दस्त करता है वो चार बार पाँच बार छः बार करने लगता है। यानी कि दस्त देखिए अगर हो रहा है तो आपको घबराना नहीं चाहिए। दस्त जो है बिल्कुल धीरे धीरे करके कम होता है। बस आपको इतना ख्याल करना है कि आपका बच्चा पेशाब कर रहा है कि नहीं, चौबीस घंटे के अंदर या बारह घंटे के अंदर आपको केयर करना रहता है कि बच्चे की पेशाब होती रहे, नहीं तो बच्चे की अगर पेशाब बंद हो जा रहा है तो समझ लीजिए कि पानी की कमी हो गई है और गुर्दे पे उसका असर पड़ सकता है। तो इसलिए कभी भी दस्त हो तो बच्चों को नियमित रूप से पानी पिलाते रहें। पानी पिलाना अगर आ, मतलब सादा पानी पी रहा है तो सादा पानी पिलाइए, नहीं तो इलेक्ट्रॉल मार्केट में आपको मिल जाएगा। अगर मान लीजिए इलेक्ट्रॉल भी आपको नहीं मिल रहा है तो आप नमक और चीनी घोल कर बच्चों को आ, पिला सकते हैं, जो कि मान लीजिए कि दस्त जो हो रहा है, पानी शरीर से बाहर निकल रहा है, तो जो हम इलेक्ट्रॉल या ओ ओ आर एस जो ओरल हम पिलाते हैं, वो बच्चों के बॉडी में आ, पानी के बैलेंस को बनाए रखता है और बच्चे चिड़चिड़े नहीं होते और बच्चों के पानी की कमी नहीं होता। कई बार क्या होता है कि हम जब हमारे घरों के बच्चे जो दस्त वगैरह करते हैं, हम पानी का ख्याल नहीं करते, बच्चे दस्त के ज़रिए पूरे बॉडी का पानी निकाल देते हैं। उन कंडीशन में उनका जो पेशाब होना रहता है टाइम टाइम पे वो पेशाब टाइम पर नहीं होता, बारह घंटा चौबीस घंटा हो जाता है पेशाब किए, तो उन कंडीशन में हम भागते भागते डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर हम हमारे बच्चों को ड्रिप वगैरह चढ़ाता है और उसके बाद उसको पेशाब वगैरह होने लगती है, यानी कि बॉडी में पानी मेंटेन होता है तो वो धीरे धीरे करके पेशाब होने लगता है। तो इसलिए आ, बच्चों को अगर दस्त हो तो पानी का बेहद ख्याल रखें और पेशाब का ख्याल रखें। तो ये था RaceBaseJ Sachet के बारे में, जो कि एक सुपर एंटी डायरियल इन्फेक्शन को रोकने में इसका मदद है। और इसके डोज के बारे में जानेंगे। देखिए ये आ, चार चार महीने से ऊपर को बच्चों में दिया जाता है, यानी कि अगर मान लीजिए कि चार या पाँच या छः महीने का बच्चा है या दो साल या तीन साल का बच्चा है तो उसको आ, तीन साल के बच्चों में एक एक पुड़िया सुबह शाम देना रहता है। इसको देना कैसे है आपको, इसको देखिए नॉर्मल पानी में भी दे सकते हैं या आपके आ, घर फ़िल्टर का पानी हो या फिर मान लीजिए कि बॉयल कर रहे हैं पानी, तो पानी को बॉयल करने के बाद आपको बिल्कुल ठंडा कर लेना है और उसके बाद इस सचेट को अच्छी तरह से कट करने के बाद और पूरा सचेट एक या दो चम्मच पानी में अच्छी तरह से घोल लेना है और उसके बाद आपको पिलाना है। गर्म पानी में इसको कभी भी यूज़ ना करें, नहीं तो इसके जो Saccharomyces जो इसमें बैक्ट बैक्टीरिया होते हैं, जो अच्छी बैक्टीरिया होती हैं, हाथों को मजबूत बनाती हैं, वो ख़राब हो जाती हैं, मर जाती हैं और वो आपके बच्चे के ऊपर पेट में अच्छा वर्क नहीं करेगा। तो यानी कि तीन साल के बच्चों में एक एक पुड़िया सुबह शाम देना रहता है। अगर मान लीजिए कि तीन या चार महीने का बच्चा है तो उसे हाफ हाफ पुड़ी पुड़िया यानी कि सचेट दिन भर में दो बार दे सकते हैं। और इसके साथ कोई एंटी डायरियल ड्रग भी चलता है दस्त को जल्दी रोकने के लिए। तो ये था RaceBaseJ के बारे में सब कुछ। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में भी जानते हैं। देखिए अगर आपके बेबी को Racecadotril इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो इसे आप ना दें। देखिए इसका जो साइड इफ़ेक्ट मैंने बताया कि Racecadotril अगर इंग्रेडिएंट से आपके बच्चे को एलर्जी है तो अपने डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करें। और और भी इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि बच्चों को देने पे कब्ज या पेट में दर्द या उल्टी की शिकायत होना या एलर्जी की शिकायत होना या लाल लाल चकत्ते उभर आना या आँखों के पलकों में सूजन, तो इस तरह के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं जो कि बहुत ही कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं और बहुत ही कम बच्चों पे देखे जाते हैं। वैसे बिल्कुल सेफ ड्रग है, बहुत ही कम इसका साइड इफ़ेक्ट है। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।